तो गाइस फाइनली जो है मैं आ चुका हूँ अपनी एक और नई वीडियो के साथ। तो गाइस आज जो वीडियो है मैं लाने नहीं वाला था, बट आप लोगों की मतलब काफ़ी ज़्यादा क्वेरी आ गई थी, मतलब कमेंट सेक्शन में देख रहा था तो न्यूएस्ट में जितने भी कमेंट्स थे सब में यही था कि सर आपका मतलब वीडियो लेके आओ, डिपॉजिट प्रॉब्लम वगैरह काफ़ी ज़्यादा आपको अभी फेस करनी पड़ रही है एंड काफ़ी सारे आपके मतलब एकदम से कहूँ क्वेश्चंस आ गए थे कि सर डिपॉजिट नहीं हो रहा, विड्रॉल्स नहीं हो रहा, तो आप काफ़ी ज़्यादा मतलब पूछ रहे थे। telegram पे मुझे खाली यही मैसेज मिल रहे थे। तो आज की वीडियो में मैं वो भी आपको बताने वाला हूँ, तो वो चीज़ भी आपकी आज सॉल्व कराऊंगा। और साथ ही साथ अभी मैं आ चुका हूँ, कुछ TRADING भी करेंगे आज की वीडियो में, ट्रिक्स भी बताऊँगा आपको। तो बस अभी के भी रेडी हो जाओ, अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को अभी के लाइक कर दो और फटाफट से अपने चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। तो आपकी जो सबसे बड़ी जो क्वेरी थी ना डिपॉजिट प्रॉब्लम और Withdrawl Problem की, जो कि Quotex पे ही नहीं आपको काफ़ी ज़्यादा ब्रोकर्स पे देखने को मिल रही होंगी, binomo, ओलिम्प या पॉकेट ऑप्शन या मतलब तीनों भी वो ब्रोकर जो आप यूज़ कर रहे होगे सब में आपको यही प्रॉब्लम जो अभी देखने को मिल रही होगी। तो ये क्यों हो रहा है, क्या इसका सोल्यूशन है, सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो बस इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। अभी जो है अपनी यहाँ पर एक मार्केट कंडीशन बन रही है, तो वो यहाँ पर मैं हाथों हाथ ट्रेड ले लेता हूँ और आपको भी ट्रिक बताता हूँ। ट्रेड लेने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि डिपॉजिट Withdrawl Problem का क्या करना है, कैसे इसे रिजॉल्व आप कर सकते हो। तो फटाफट से रेडी हो जाओ, वीडियो को चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले मैं डाउन की ट्रेड लेने वाला हूँ। अब क्यों लेने वाला हूँ वो चीज़ मैं आपको बताता हूँ। तो अगर आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे होगे तो यहाँ पे जो है मार्केट कंडीशन कुछ ऐसी बन रही है, मार्केट जो है वो वेव क्रिएट कर रहा है और बार बार जो है वो एक थोड़ा सा ऊपर जाके सेम पॉइंट से रिवर्सल लेके वापस एक नया डाउन मतलब नीचे आ रहा है। तो ये सेम पैटर्न मैं पिछले मतलब कहूँ आपको आधे घंटे से देख रहा था, आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर भी दिख रहा होगा, मार्केट सेम हाई बना रहा है, फिर वहीं से वापस आ रहा है, एक तरह की वेव क्रिएट कर रहा है। तो यहाँ पर मैंने सिंपली क्या किया है, जैसे आप देख रहे होगे यहाँ पर वापस से जो है मार्केट जो है वो थोड़ा ऊपर गया और सेम उसी पॉइंट पे गया जहाँ से बार बार ही रिजेक्शन होकर मार्केट नीचे आ रहा था। तो उस पॉइंट पे मैंने सिंपली डाउन की ट्रेड प्लेस कर दी, क्योंकि ओटीसी मार्केट है, पैटर्न जो है वो काफ़ी अच्छे से फॉलो करता है। तो यहाँ पे मैंने सिंपली ट्रेड प्लेस कर दी फोर थाउजेंड डॉलर की और यहाँ पे ईजिली जो है वो विन हो जाएगी ये ट्रेड हंड्रेड परसेंट, क्योंकि मार्केट जो है बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट इसी पैटर्न पे चल रहा है, थोड़ा ऊपर जाके वापस नीचे आ रहा है। तो अब आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देखो अपनी ट्रेड जो विन हो चुकी थी, तो ये ट्रेड तो अपनी विन हो गई। अब जो अपना मेन टॉपिक है कि यहाँ पे डिपॉजिट विड्रॉल में क्या हो रहा है, तो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे भी अब जो अपनी ट्रेड चल रही थी वो यहाँ पे विन हो चुकी है, अपना बैलेंस जो है वो ऑलमोस्ट थर्टीन थाउजेंड डॉलर बन चुका है। तो अब आपको मैं बताता हूँ कि आजकल आप देख रहे होगे कि आप डिपॉजिट करने जा रहे होगे तो कई बार आपको नेट बैंकिंग का ऑप्शन नहीं मिल रहा होगा डिपॉजिट में, और कई बार आप देख रहे होगे आपका जो पेमेंट आपने कर दिया है एंड जो डिपॉजिट है वो आपका फेल्ड हो जा रहा है। तो अब देखो गाइस, ये डिपॉजिट प्रॉब्लम जो है वो ऐसा नहीं कि अभी एक ही ब्रोकर के साथ चली, काफ़ी ज़्यादा मतलब अपना कह लो ओलिम्प और binomo में भी ये प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिल रही है। अब इसका रीज़न क्या है और कैसे इसे इशू को मतलब सॉल्व कर सकते हो और कैसे जो हमारा डिपॉजिट हो सकता है वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो बस अब ध्यान से इस वीडियो को देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना।
तो अब देखो ये हो किस लिए रहा है, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ। देखो इसके होने का जो बेसिकली रीज़न जो आप अगर आप जानते हो, जो भी आप डिपॉजिट करते हो या विड्रॉल करते हो, ये एक पेमेंट गेटवे के थ्रू होता है, जो कि आपने सुना होगा। तो मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ, कैश फ्री है, रेजर पे है, काफ़ी सारे गेटवेज है जो उनके थ्रू जो है ब्रोकर जो आपकी पेमेंट एक्सेप्ट करते हैं और आपको विड्रॉल्स भी देते हैं। तो अभी ये जो आप कह सकते हो पेमेंट गेटवे जो है वो काफ़ी सारे ब्रोकर्स के सिमिलर ही होते हैं। जैसे आप अभी देख सकते हो, जैसे जिन लोगों ने ओलिम्प यूज़ किया उनको पता होगा कि पिछले काफ़ी ज़्यादा टाइम तक जो है वो Quotex, binomo, Olymp, cash free को यूज़ कर रहे थे। तो गेटवे जो है ये सेम सिंगल गेटवे जो है वो तीनों की पेमेंट एक्सेप्ट और विड्रॉल्स प्रोवाइड करा रहा था। तो ऐसे ही होता रहता है, ब्रोकर सब चेंज करते रहते हैं अपनी कन्वीनियंस के थ्रू। तो अभी देखो अब ये गेटवेज की क्या कारण है जो अभी जो आपका डिपॉजिट है वो विड्रॉ है वो इतना लेट हो रहा है। तो अब इसका देखो बेसिकली रीज़न जो क्या है, अभी आपको अगर पता हो तो अभी जो मंथ है अपना जून का चल रहा है। तो अभी जो है देखो ये पेमेंट गेटवे जितने भी होते हैं इनको भी जो अपना डाटा होता है वो कलेक्ट करना होता है और इनको भी अपना जो बैंक से जितना भी रिकॉर्ड्स होता है उसको सब कुछ मेंटेन करते हुए इनको अपना जो आप जैसे तो जैसे हम लोग अपना आईटीआर भरते हैं तो इनको भी अपना जो ईयरली रिकॉर्ड कह सकते हो, इनको भी अपना जो ऑडिट है वो भरना होता है। तो अभी जो है इन लोग का वही पीरियड चल रहा है जिसमें अपना जो जो भी डाटा होता है वो मैच करते हैं, सारी चीज़ें जितने भी ट्रांजेक्शन हो मैच करते हुए इनको भी जो आप कह सकते हो अपनी जो टैक्सेशन है वो फाइल करनी होती है। तो इसीलिए जो आप कह सकते हो गेटवे जो है अभी इसी कारण से जो काफ़ी ज़्यादा कह सकते हो कि धीरे वर्क कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा आपकी पेमेंट में लेट हो रही है, विड्रॉल्स में, डिपॉजिट भी जो काफ़ी ज़्यादा आपके स्लो डाउन हो रहे हैं, मतलब तीन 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 दिन में आपके जो डिपॉजिट है वो ऐड हो रहे हैं। बट इसके लिए देखो आपको पैनिक करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, ये चीज़ होती है, ये ईयर में दो बारी आपको होती है, हर साल में ऐसा दो बारी होता है, मतलब जब आपके डिपॉजिट विड्रॉल में डिले आता है, जब इनको अपना जो डाटा होता है वो पूरा मैच करना होता है, साल में दो बार करते हैं। तो ये जो प्रॉब्लम है ना बेसिकली हम लोग को साल में दो बार फेस करनी पड़ती है। बट ऐसा नहीं है, देखो इसमें आपका मनी जो है वो बिल्कुल सेफ है, कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आपका जो आपका डिपॉजिट अमाउंट है, जो भी आपका विड्रॉल अमाउंट है वो आपको मिलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। बस थोड़ा सा आपको डिले फेस करने को मिल सकता है, जहाँ पे तीन दिन लगता है वहाँ पे फाइव सिक्स डेज आपको लग सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है आप पहले जो अपना गेटवे जो भी होगा वो अपना जो है टैक्सेशन वगैरह फाइल करेंगे, देन ही वो प्रॉपरली वापस से वर्क कर पाएंगे। तो इसी कारण से थोड़ा टाइम लग रहा है। और अब देखो इसका सोल्यूशन क्या है, तो अब इसका सोल्यूशन सिंपली क्या है कि आप लोग जो है मतलब थोड़ा बैंक्स को आप अवॉइड कर सकते हो। जैसे आपको विड्रॉल लेना है तो आप बिटकॉइन यूएसडीटी में ले सकते हो, यूएसडीटी काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है, आप उसके अंदर अपना जो विड्रॉल है वो ले सकते हो, विद इन सिक्स आवर आपको पेमेंट मिल जाएगी। तो आप ये भी यूज़ कर सकते हो, आप क्रिप्टो वॉलेट्स में आप पेमेंट ले सकते हो, यूएसडीटी, टेथर मतलब और बिटकॉइन, जिसमें भी आप चाहो विड्रॉ ले सकते हो। यहाँ पे आपको पाँच छः घंटे में ही पे आउट्स मिल जाएंगे। और ये भी एक तरह से सेम ही है, आप कोई भी मतलब एक्सचेंजर के थ्रू या मनी जो अपना डायरेक्टली बैंक में ले सकते हो। तो आपको अगर ज़्यादा इमरजेंसी है तो आप ईजिली जो है वो क्रिप्टोज को यूज़ कर सकते हो। अगर नहीं है आपको टाइम की बाइंडिंग तो आप फोर फाइव डेज वेट करो, आपका मनी आपके पास हंड्रेड परसेंट आएगा। थोड़ा सा डिले आपको देखने को मिल सकता है, वो उसका रीज़न मैंने बता दिया कि अभी जो है ये अपनी टैक्सेशन वगैरह जो भी है वो क्लियर करेंगे, अपने रिकॉर्ड्स वगैरह मैच करेंगे, तो उस कारण से ये जो डिले है आपको हर ब्रोकर में भी देखने को मिलेगा।
तो इसमें घबराने और पैनिक करने वाली कोई भी बात नहीं है, आपको ईजिली आप वेट करो, आपको विड्रॉल्स वगैरह डिपॉजिट विद इन मतलब फाइव सिक्स डेज में अब नॉर्मल हो जाएंगे। क्योंकि देखो ये जो अपना टैक्स फाइल करने का जो डेट है वो मेरे हिसाब से थर्टी फर्स्ट जुलाई होती है, तो वो भी ऑलमोस्ट नियर अराउंड है। तो ऐसा तो नहीं है कि कोई भी एकदम लास्ट टू लास्ट डेट पे तो कोई फाइल नहीं करता, पहले से ही प्रिपेयर करना पड़ता है। तो इसी कारण से ये जो है अभी अपने जो भी रिकॉर्ड्स वगैरह मैच कर रहे होंगे, तो आपको जो गेट पे वो वापस आपका विद इन आप कह सकते हो कि फाइव सिक्स डेज़ में जो है वापस से नॉर्मल होने लग जाएगा और सब कुछ वापस से बैक टू नॉर्मल आ जाएगा, आपको विड्रॉल्स एकदम फास्ट जो है पहले की तरह मिलने लग जाएंगे। तो पैनिक करने की कोई भी बात नहीं है। और अगर आपको इमरजेंसी है तो मैंने बताया क्रिप्टोज यूज़ कर लो। और अगर आप चाहते हो कि मैं एक डिटेल में वीडियो लेके आऊँ कि क्रिप्टो से कैसे डिपॉजिट और इजी विड्रॉल कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको कमेंट करना है। अगर 300 लाइक हो जाते हैं तो मैं आपको तरीका बता दूंगा। अरे बहुत ईजी है, मतलब क्रिप्टो में विड्रॉल लेना ना इवन आपको नेट बैंकिंग से भी ईजी पड़ेगा, उससे भी फास्ट पड़ जाएगा। तो अगर आप चाहते हो मैं क्रिप्टो में कैसे विड्रॉल लेते हैं सारी चीज़ें आपको सिखा दूँ, तो आप मेरे को सिंपली जो है इस वीडियो पर थ्री हंड्रेड लाइक करवा दो, मैं आपको क्रिप्टो में डिपॉजिट विड्रॉल करवाना आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। अगर थ्री हंड्रेड लाइक कंप्लीट कर दो तो दो दिन के अंदर तो मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आप जो है क्रिप्टो से विड्रॉल कर सकते हो। इवन आपको क्रिप्टो विड्रॉल में एक और फायदा मिलेगा, जो पर डॉलर का रेट है आपको वहाँ पे 79 और 80 भी देखने को मिल सकता है, जो कि नेट बैंकिंग में लोगे तो आपको 76 मिलेगा। तो वो चीज़ अगर चाहते हो तो 300 लाइक कर देना और चैनल अभी कभी सब्सक्राइब कर लो, कमेंट डाल दो कि अगर आप क्रिप्टो में डिपॉजिट विड्रॉल करना चाहते हो तो उसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो लेके आ जाऊँगा नेक्स्ट वाली। तो अगर कर देते हो थ्री हंड्रेड लाइक कल तक, कल रात तक, तो मैं परसों ट्राई करूँगा अपनी पूरा हंड्रेड परसेंट वीडियो लाने की। तो कर देना लाइक। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून और मिलते हैं।